लोकतंत्र के विचार और विस्तार पर हम चर्चा करेंगे। लोकतंत्र दो शब्दों से मिलकर बना है, लोक और तंत्र। अर्थात लोक मतलब जनता और तंत्र मतलब शासन। ऐसा ऐसा शासन व्यवस्था जो वहाँ की जनता के द्वारा बनाया जाता है, इसे कहते हैं लोकतंत्र। तो हम सबसे पहले लोकतंत्र के इतिहास की बात करते हैं कि देखते हैं इंग्लैंड जैसे देश में सोलह में वहाँ की राजशाही व्यवस्था, उनके अधिनायक तंत्र के खिलाफ एक जोरदार क्रांति हुई और सोलह में जब वो क्रांति के पश्चात वहाँ के लोगों ने अपने अधिकार और अपनी अन्य मांगों को लेकर वहाँ के सम्राट के पास गए, इस प्रकार से इंग्लैंड में वहाँ की जनता को कुछ अधिकार दिए गए। इसे ही ऐतिहासिक रूप से लोकतंत्र की शुरुआत मानी जाती है। इसी कड़ी में आगे चल के फ्रांस में भी क्रांति हुई और फलस्वरूप फ्रांस की क्रांति के फलस्वरूप यूरोप के देशों में भी लोकतंत्र का आरंभ और विस्तार धीरे-धीरे होते गया। आगे चलकर अमेरिका जैसे देश में भी लोकतंत्र की शुरुआत हुई और लोकतंत्र को एक मजबूती मिली। अमेरिका के पूर्व राष्ट्रपति अब्राहम लिंकन ने लोकतंत्र को बड़े सुंदर तरीके से परिभाषित किया है, जनता का, जनता के लिए, जनता के द्वारा। अर्थात वो शासन व्यवस्था जिसका निर्माण जनता स्वयं अपने लिए करती है। इसी प्रकार से हम आगे देखते हैं कुछ उदाहरणों के माध्यम से कि लोकतंत्र को कैसे समझा जा सकता है। जैसे किसी क्लास में कक्षा प्रतिनिधि कैप्टन का चयन करना है तो इसके दो तीन अलग-अलग तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका कि भाई पिछली क्लास में जो बच्चा सबसे अधिक नंबर पाया है उसे हमने कक्षा प्रतिनिधि बना दिया। दूसरा कि शिक्षक को जो पसंद आया उस बच्चे को कक्षा प्रतिनिधि बना दिया। तीसरा, और तीसरा ये हो सकता है कि सारे बच्चे मिलकर अपने कक्षा प्रतिनिधि का चयन करें। तो जब सारे बच्चे मिलकर अपने कक्षा प्रतिनिधि का चयन करते हैं तो यह लोकतंत्र की सबसे अच्छी खूबसूरती है और यह श्रेष्ठ उदाहरण भी हो सकता है। इसी तरीके से हम देखते हैं उच्च कक्षाओं में जब बच्चे जाते हैं तो उनको विषय को लेके कई बार घर वाले दबाव डालते हैं कि आप साइंस लीजिए, कॉमर्स लीजिए कि आर्ट्स लीजिए। लेकिन यहाँ पर लोकतंत्र तभी हो सकता है जब बच्चे को इस बात की स्वतंत्रता दी जाए कि वो अपने पसंद के अनुसार अपने विषय का चयन कर सके। अर्थात अगर कोई विद्यार्थी कला संकाय में पढ़ना चाहता है तो उसे दबाव पूर्वक अगर हम विज्ञान पढ़ने को कहे तो वह लोकतंत्र नहीं होगा। तो इस प्रकार से प्रत्येक विद्यार्थी अपने विषय का चयन स्वयं करे और आगे अच्छी पढ़ाई करके अपने भविष्य का निर्माण करे। तो हमने इस प्रकार से दो उदाहरणों से जाना कि लोकतंत्र कैसे जमीनी स्तर से भी प्रारंभ होता है। अब हम बात करते हैं भारत की। तो भारत में लोकतंत्र का प्रादुर्भाव ऐसे तो प्राचीन व्यवस्था में माना जाता है, लेकिन हम आधुनिक भारत की बात करें, आज़ादी की बात की भारत की बात करें, जब भारत संगठित हुआ, उसके पहले आप जानते हैं कि भारत जो है बिखरा हुआ था, फैला हुआ था, है ना भाई? अलग अलग रियासतें थी अलग अलग रियासतों में अलग अलग राजा काम करते थे। अंग्रेज़ों का दौर आया तो अंग्रेज़ों ने जिन रियासतों में, जिन राज्यों में कब्जा किया, वहाँ शासन चलाया और वहाँ भी उन्होंने एक प्रकार से चुनाव के माध्यम से प्रतिनिधियों को चुनने का कार्य प्रारंभ किया। लेकिन भारत में पूर्ण रूप से लोकतंत्र की स्थापना हुई आज़ादी मिलने के पश्चात 15 अगस्त 1947 के बाद। 1947 को भारत ने अपना आज़ादी प्राप्त किया और स्वयं का अपना संविधान निर्माण किया। और इस संविधान की जो सबसे बड़ी खूबसूरती ये थी कि संविधान को बनाने वाले हमारे देश के ही जनप्रतिनिधि थे, जो अपने अपने क्षेत्रों से निर्वाचित होके गए थे। सबने मिलकर बैठकर दुनिया के अलग अलग देशों की शासन व्यवस्थाओं को पढ़ा, देखा और आपको पता होगा कि दुनिया में अलग अलग देशों में अलग अलग प्रकार की शासन व्यवस्था संचालित होती है, होती थी उस दौर में। जैसे कहीं लोकतंत्र था, कहीं राजतंत्र था, कहीं कुलीन तंत्र था और कहीं अधिनायक तंत्र था। लेकिन इन सब में हमको जो सबसे अच्छा लगा वो हमको लगा लोकतंत्र, और हमने लोकतंत्र को स्वीकारा, लोकतंत्र को आगे बढ़ाया। तो भारत के संविधान ने लोकतंत्र को स्वीकार किया और इस देश में आज़ादी के बाद गणतांत्रिक पद्धति से लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था की स्थापना हुई। इसकी सबसे बड़ी खूबसूरती यह है कि यह हमें कुछ अधिकार देते हैं। उन अधिकारों के माध्यम से ही हम अपने लिए कानून बनाते हैं, अपने जनप्रतिनिधियों का चयन करते हैं और आगे हम उन्हें भेजते हैं ताकि वह देश, राज्य, नगर के विकास में सहायक बन सके। भारतीय परिप्रेक्ष्य में देखें तो यहाँ लोकतंत्र की दो तीन इकाइयाँ अलग अलग तरीके से काम करती है। जैसे ग्रामीण परिवेश की बात करें तो पंचायती राज अधिनियम, पंचायती राज अधिनियम के अंतर्गत ग्रामीण क्षेत्रों में त्रिस्तरीय शासन व्यवस्था संचालित होती है। पहला, जो सबसे छोटी इकाई है लोकतंत्रीय शासन व्यवस्था की, भारत जैसे देश में जो सबसे छोटी इकाई है उसे कहते हैं हम ग्राम पंचायत। एक गांव, एक ग्राम पंचायत, जहां पंच और सरपंच का चुनाव होता है, वहां के मतदाता अपने अपने वार्ड में पंचों का चयन करते हैं। कुछ राज्यों में ये व्यवस्था है कि सरपंचों का चयन भी आम मतदाता करते हैं, नहीं तो जो चुने हुए पंच होते हैं वो मिलके सरपंच का चयन करते हैं। तो ये भी लोकतंत्री ही व्यवस्था कहलाती है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि जो सबसे छोटी इकाई ग्राम पंचायत है, वहाँ पर भी जो है लोकतंत्र हमें देखने को मिलता है और ये पंच सरपंच मिलके उस गांव के विकास के लिए योजनाएं बनाते हैं, शासन द्वारा निर्धारित कार्यों को आगे बढ़ाते हैं। तो इस प्रकार से जनता के चुने हुए प्रतिनिधि ही शासन में सहभागिता निभाते हैं। इसी तरीके से ग्राम पंचायत से जो ऊपर की कड़ी है वह है जनपद पंचायत। कुछ गांवों को मिला के एक क्षेत्र घोषित किया जाता है, उस क्षेत्र से एक जनपद सदस्य का निर्वाचन होता है, इसे आम मतदाता ही चुनकर भेजते हैं। इस प्रकार से पूरे ब्लॉक में, उस क्षेत्र में, जनपद क्षेत्र में अलग-अलग सदस्य चुन के जाते हैं और वे सभी सदस्य मिलके अपने अध्यक्ष उपाध्यक्ष का चयन करते हैं और ये उस जनपद क्षेत्र में, उस ब्लॉक या विकासखंड जिस जो जिस क्षेत्र में आता है उस क्षेत्र के विकास कार्यों में सहभागी बनते हैं। इससे जो बड़ी इकाई है उसे कहते हैं जिला पंचायत। प्रत्येक जिले में एक जिला पंचायत होता है और उसी प्रकार से बहुत सारे ग्रामों का एक समूह होता है, वहाँ पर एक जिला पंचायत सदस्य चुनाव जीतकर जाता है। पूरे जिले के जिला पंचायत सदस्य मिलकर अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चयन करते हैं। इस प्रकार से ये निर्वाचित प्रतिनिधि उस जिले के जिला पंचायत के माध्यम से पूरे क्षेत्र के विकास कार्यों में सहभागी बनते हैं और वो उस आम मतदाता की आवाज़ होती है जो उन्हें चुनकर भेजी रहती है। इसी तरीके से जब हम नगरीय क्षेत्रों में जाते हैं तो नगरीय क्षेत्रों को भी त्रिस्तरीय व्यवस्था में बांटा गया है, जिसका सबसे छोटा उदाहरण है एक नगर पंचायत, कोई छोटा कस्बा जो होता है, नगर होता है, वहाँ नगर पंचायत काम करती है और यहाँ पार्षदों का चयन वहाँ के वार्ड के मतदाताओं के द्वारा किया जाता है। ये सारे मतदाता मिलकर अपने अपने वार्ड में पार्षदों का चयन करते हैं और ये पार्षद जो है फिर नगर पंचायत अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव करते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ भी लोकतंत्री शासन व्यवस्था हमको देखने की, देखने को मिलता है। ये भी उस नगर के विकास विकास योजनाएँ और शासन की योजनाओं को आगे बढ़ाते हैं। इसी तरीके से नगर पंचायत के ऊपर होता है नगर पालिका। नगर पालिका में भी अलग अलग वार्ड होते हैं। बड़े शहरों और छोटे कस्बों के बीच की स्थिति को हम नगर पालिका कह सकते हैं। तो नगर पालिका में जो है वार्ड के माध्यम से पार्षदों का चयन होता है, आम मतदाता पार्षदों का चुनाव करते हैं और ठीक वैसे ही ये सभी पार्षद मिलकर नगर पालिका के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का निर्वाचन करते हैं और ये लोग भी अपने नगर पालिका क्षेत्र के अंतर्गत विकास कार्यों को करते हैं। और नगरीय निकाय का जो सबसे बड़ा इकाई है उसे कहते हैं नगर निगम या नगर पालिक निगम भी कह सकते हैं हम। ये यहाँ भी उसी स्थिति में होता है कि वो अलग अलग वार्ड्स होते हैं, प्रत्येक वार्ड से पार्षद निर्वाचित होके आते हैं आम मतदाताओं <coughs> मतदाताओं के माध्यम से। और ये जो आम मतदाता होते हैं वो जो हैं उन पार्षदों को निर्वाचित करके भेजते हैं। सारे पार्षद मिलकर फिर महापौर, उप महापौर की का निर्वाचन करते हैं और इस प्रकार से ये नगरीय निकाय के विकास में सहभागी बनते हैं। तो हमने अभी देखा कि ग्रामीण परिवेश और नगरीय परिवेश में किस प्रकार से लोकतंत्रीय व्यवस्था के माध्यम से शासन संचालित होती है। इसी कड़ी में हम देखते हैं कि एक राज्य राज्य में कैसे कार्य होते हैं। तो राज्य में जो विधानसभा होती है, विधानसभा के माध्यम से लोकतंत्र का विकास होता है। लोकतंत्र उसमें विधानसभा में जो सदस्यों का निर्वाचन होता है उसे वहाँ की आम मतदाता करके भेजती है। आम मतदाता अपने अपने निर्वाचन क्षेत्रों से विधायकों का चयन करती है। वे विधायक विधानसभा में जाते हैं और सारे विधायक मिलके मुख्यमंत्री का चयन करते हैं या जो बहुमत दल होता है उसका चयन करते हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री को सदन का नेता कहा जाता है। भले ही वो किसी एक दल का होता है लेकिन वो पूरे सदन का नेता होता है और उसी बहुमत दल के बीच से एक कैबिनेट का निर्माण होता है और वह कैबिनेट मुख्यमंत्री के नेतृत्व में काम करती है, जो उस राज्य के विभिन्न विकास कार्यों के का शुभारंभ करती है, उसके लिए योजना बनाती है, उसे अमली जामा पहनाती है, बजट का निर्धारण करती है, या आप यह कहिए कि उस राज्य के पूरे संचालन में उन सरकारों का महत्वपूर्ण योगदान होता है जो उस राज्य के मतदाताओं के द्वारा निर्वाचित होकर या चुनाव जीतकर सदन में पहुँचती है। इसी प्रकार से कुछ राज्यों में विधान परिषद भी गठन, गठित किया गया है, जो वहाँ भी अलग-अलग क्षेत्रों में निर्वाचक मंडलों के आधार पर विधानसभा, विधान विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन होता है। वे भी चुन के जाते हैं और वो भी इस प्रकार के गतिविधियों में भाग लेते हैं। अब हम देखते हैं भारतीय संसद के बारे में। तो भारतीय संसद को भी दो हिस्सों में बांटा गया है, लोकसभा और राज्यसभा। लोकसभा के जो सांसद होते हैं वो पूरे देश भर के अलग-अलग निर्वाचन क्षेत्रों से चुनकर जाते हैं, जिनका चयन वहाँ के मतदाताओं द्वारा किया जाता है। ये सांसद जाते हैं सदन में और ये एक कैबिनेट का निर्माण करते हैं। उस कैबिनेट के माध्यम से योजनाएँ बनाई जाती है, योजनाओं को क्रियान्वित किया जाता है। इन सब का जो मुखिया होता है वो प्रधानमंत्री कहना, कहलाता है। प्रधानमंत्री का चयन डायरेक्ट या सीधे तौर पर आम मतदाता नहीं करती, लेकिन जो सांसद चुनकर जाते हैं, जिस दल की बहुमत होती है वो दल जो है प्रधानमंत्री को चुनती है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि यह भी लोकतंत्र का ही एक हिस्सा है कि लोकतंत्री व्यवस्था से, लोकतंत्र के माध्यम से हम सांसदों का चयन करते हैं और सांसद जो है प्रधानमंत्री का चयन करते हैं। और कई बार स्थिति ऐसी हो जाती है कि मान लो अगर किसी एक दल को अगर बहुमत नहीं मिला, उस स्थिति में कुछ गठबंधन बनते हैं, कुछ दलों का एक गठबंधन होता है। वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हम देखते हैं कि भारत में दो प्रकार के गठबंधन काम कर रही हैं, एक एनडीए राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन और एक अभी जो वर्तमान में इंडिया कह रहे हैं या इसी का पुराना स्वरूप यूपीए था, यूनाइटेड प्रोग्रेसिव अलायंस।
अगर हम गठबंधन सरकारों की बात करें तो लगभग 1990 के दशक से इनका दौर प्रारंभ हुआ। विभिन्न दलों का गठबंधन होता है और ये गठबंधन मिलकर सरकारें चलाती हैं। लेकिन यहाँ पर यह भी स्पष्ट करना होगा कि 2014 के चुनाव के बाद भारत में गठबंधन तो है, लेकिन अभी पिछले 10 सालों से लगभग लगातार एक दल को बहुमत स्पष्ट रूप से लोकसभा में मिलते आ रही है, फिर भी वो गठबंधन की सरकारें चला रही है। गठबंधन की सरकारें और एक दल की सरकार होने में थोड़ा फर्क होता है कि गठबंधन की सरकारों में कई बार निर्णय लेने में थोड़ी असमंजस की स्थिति हो जाती है। विभिन्न राजनीतिक दल अपनी अपनी सुविधा के अनुसार जो है विभिन्न नीतियों को स्वीकारते भी हैं और अस्वीकार भी करते हैं। लेकिन जब एक दल की सरकार होती है, बहुमत की सरकार होती है, तो वो कुछ कठोर और कड़े निर्णय भी ले सकती है। तो इस प्रकार से हम भारतीय संसद को देख रहे हैं। इसी संसद का जो दूसरा रूप है वो है राज्यसभा है। राज्यसभा के जो सदस्यों का निर्वाचन होता है ये आम मतदाता नहीं करते, इस बात का हम ध्यान रखेंगे। इनका चयन जो है हमसे, हमारे चुने हुए प्रतिनिधि जो विधायक विभिन्न राज्यों में जो विधानसभा के सदस्य चुने जाते हैं, वो विधायक जो है राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन करती है। तो प्रत्येक राज्य में जो विधानसभा के सदस्य होते हैं वो जो है एक प्रकार से विधानसभा में पहुंचने के बाद मतदाता की भूमिका में होते हैं और वो मिलकर राज्यसभा के सदस्यों का को निर्वाचित करती है। तो ये भी लोकतंत्रीय व्यवस्था है कि हमारे चुने हुए प्रतिनिधि अपने ऊपर के प्रतिनिधियों को निर्वाचित कर रही है, उनका चयन कर रही है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि पिछले छिहत्तर वर्षों में भारत का लोकतंत्र बड़ा ही खूबसूरती से आगे बढ़ा है और लोकतांत्रिक व्यवस्था हमारे यहाँ लगातार दिन ब दिन मजबूत होती जा रही है। और इसी प्रकार से दुनिया के अलग-अलग देशों में जो है लोकतंत्र को स्वीकारा गया है। विशेषकर द्वितीय विश्व युद्ध, युद्ध के बाद जिन देशों को आज़ादी मिली उन्होंने लोकतंत्रीय शासन व्यवस्था को ही स्वीकार किया है। विश्व में अधिनायकवाद के विरुद्ध दुनिया के अलग-अलग देशों में लड़ाइयाँ लड़ी गई, क्रांतियाँ हुई, जिसमें हम दो देशों के बारे में देखते हैं जो काफ़ी महत्वपूर्ण भी हैं। इसमें लीबिया और म्यांमार। तो अभी हम सबसे पहले लीबिया के बारे में देखते हैं। लीबिया अफ्रीका महाद्वीप का एक गरीब देश है जो इटली का उपनिवेश रहा, अर्थात लीबिया में इटली का शासन था। आगे चल के उन्नीस सौ सैंतालीस में आप तारीखों पर ध्यान देंगे, वर्ष को देखेंगे तो भारत की आज़ादी के कुछ समय पहले की बात है कि इटली ने लीबिया को स्वतंत्र घोषित कर दिया गया। लेकिन लीबिया की स्थिति इतनी अच्छी नहीं थी कि वो अपनी व्यवस्था को ठीक से चला पाता। इसे ध्यान में रखते हुए जो पूरी दुनिया के लिए एक संगठन का स्थापना हुआ था, जिसका नाम है संयुक्त राष्ट्र संघ। संयुक्त राष्ट्र संघ पूरे देश में व्यवस्थाओं के संचालन, शांति की स्थापना, युद्ध की रोकथाम, ऐसे विभिन्न विषयों पर वो कार्य करती है, जिसमें सभी स्वायत्त स्वतंत्र देश इसके सदस्य बने हुए हैं। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इक्यावन तक लीबिया में संयुक्त राष्ट्र संघ के माध्यम से शासन व्यवस्था संचालित हुई। उन्नीस सौ इक्यावन में राजा इद्रीस ने लीबिया की शासन व्यवस्था को संभाला। हम कह सकते हैं कि इस प्रकार से लीबिया में लोकतंत्र की स्थापना हुई। और आगे चल के उन्नीस सौ उनसठ के आते आते लीबिया में पता चला कि वहाँ प्रचुर मात्रा में तेल और प्राकृतिक गैस का भंडार है। परिणाम ये रहा कि इन प्राकृतिक संसाधनों में वहाँ के राजा और कुछ पूंजीपति लोगों का वर्चस्व हो गया, जिसके कारण वहाँ की जनता का शोषण हुआ, महिलाओं के ऊपर अत्याचार हुए और एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि वहाँ की जो लोकतंत्री व्यवस्था था वो धीरे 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 खत्म होते जा रही थी। आगे चल के हम देखते हैं कि लीबिया में जो जनता है वो कबीलों में बटी हुई थी, छोटे छोटे कबीलों में बटी हुई थी और इन कबीलों के बीच में हमेशा युद्ध की स्थिति बनी रहती थी, वर्चस्व की लड़ाई इनके बीच में होती रहती थी। इन सब परिस्थितियों के बीच में वहाँ जो सेना के कर्नल थे, कर्नल गद्दाफी, मुअम्मर गद्दाफी जिसे हम कहते हैं, उन्होंने सत्तर सैनिकों के साथ इस पूरी व्यवस्था के खिलाफ विद्रोह किया और उन्होंने एक संघर्ष किया। संघर्ष को उन्होंने प्री ऑफिसर मूवमेंट नाम दिया, जिसके चलते वहाँ राजा को आगे चलकर अपना देश छोड़कर भागना पड़ा। उसके बाद पूरी व्यवस्था को नियंत्रित करने के लिए एक आधुनिक सामंतवादी राष्ट्र के रूप में संचालित करने के लिए क्रांतिकारी नियंत्रण परिषद की स्थापना की गई, जिसमें 12 सदस्य थे और इसके माध्यम से लीबिया की शासन व्यवस्था संचालित हुई और धीरे-धीरे लीबिया में फिर से लोगों को उनके अधिकार, उनकी शासन में भागीदारी या जो अन्य एक व्यवस्था के तहत कार्य होने चाहिए वो प्रारंभ हुआ और लोगों में धीरे-धीरे शासन के प्रति विश्वास बढ़ते गया। इस प्रकार से लीबिया में हम देखते हैं कि उन्नीस सौ उनहत्तर के आसपास पुनः लोकतंत्र जो है स्वीकार करने लगा या फिर से एक नए स्वरूप में लोकतंत्र की स्थापना हुई। लीबिया में गद्दाफी की सत्ता में आने के बाद लीबिया की प्रगति हुई, लीबिया विकास किया। लीबिया में जो तेल के भंडारण थे उनका राष्ट्रीयकरण किया गया और जनता के हितों में कार्य प्रारंभ किए गए। जनता के लिए शिक्षा, स्वास्थ्य, आवास जैसे योजनाओं को मुफ्त में देने का प्रयास किया गया, जिसका अत्यधिक लाभ वहाँ की जनता को मिली। किसान जो बिखरे हुए थे उनको एक जगह लाकर कृषि विस्तार किया गया। कृषि के लिए सिंचाई की व्यवस्था की गई। प्रत्येक व्यक्ति के लिए अनिवार्य सैनिक शिक्षा की व्यवस्था की गई। एक से अधिक विवाह, जो वहाँ पुरुष जो रहते थे वो पुरुष जो है एक से अधिक विवाह कर सकते थे, उस पर उन्होंने रोक लगाया। इस प्रकार से 2011 के आते आते लीबिया में जो वहाँ की लोगों की औसत आयु जो 50 वर्ष थी वो बढ़कर 70 तक पहुँच गई। तो हम देखते हैं कि जो विभिन्न योजनाएँ थी उन योजनाओं का फायदा क्या हुआ, वहाँ की आम जनता को मिली और आम जनता के जो जीवन में परिवर्तन आया, परिणाम स्वरूप उनकी आयु तो बढ़ी ही, साथ ही लीबिया जैसे देश में 2011 की स्थिति ये थी कि वहाँ की 90% जनसंख्या जो है साक्षर थी।
अगर हम इसको तुलनात्मक दृष्टिकोण से अगर देखें भारत के साथ, तो लीबिया की साक्षरता दर 2011 में भारत से ज़्यादा थी। तो वो जो योजनाएँ उन्होंने चलाई, विशेषकर मुफ्त शिक्षा की, उसका व्यापक प्रभाव जो है लीबिया में देखने को मिलता है। लेकिन जब गद्दाफी लंबे समय तक सत्ता में बैठे रहे और जब देखा कि लोग अपने अधिकारों के लिए बातें करने लगे हैं या लोग जो है शासन की नीतियों के विरोध में भी बोल रहे हैं या लोग शासन के में हिस्सेदारी कर रहे हैं, उन्होंने इसका विरोध करना प्रयास कर दिया और इस प्रकार से वहाँ जन परिषदों और विधानसभाओं के माध्यम से जो प्रतिनिधि आने लगे और जिनसे गद्दाफी के वैचारिक मतभेद थे, तो ऐसे मतभेदों को दबाने का प्रयास गद्दाफी के द्वारा किया गया। वहाँ की जो सैनिक थी वो धीरे-धीरे क्या होने लगी, फिर से निरंकुश होने लगी। मतलब हम देख सकते हैं कि धीरे-धीरे लीबिया में फिर से लोकतंत्र जो है वो कम होने लगा या उसे कम करने का प्रयास किया गया। तो इस प्रकार से आगे चल के 2011 में वहाँ भ्रष्टाचार के खिलाफ अलबामदा, अलबामदा एक शहर है, वहाँ बड़ा विद्रोह हुआ और विद्रोह को अरब बसंत का नाम दिया गया। विरोध को दबाने के लिए गद्दाफी के द्वारा वहाँ के मोबाइल इंटरनेट सेवाओं को बंद कर दिया गया। जब यह विद्रोह हिंसात्मक हो गया तो इसे रोकने के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ, जिसकी चर्चा हम पहले ही कर चुके हैं कि संयुक्त राष्ट्र संघ पूरे विश्व के लिए एक व्यवस्था है जो विश्व में शांति या विश्व की समस्याओं को निराकरण करने के लिए संगठित किया गया है। प्रत्येक देश उसका सदस्य है जो लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था में संचालित हो रही है। तो इसके अलावा नाटो, नाटो भी एक संगठन है। फ्रांस, अमेरिका, ब्रिटेन जैसे देशों ने भी गद्दाफी के नीतियों का विरोध किया और उन्होंने उनके क्षेत्रों में कार्रवाई करते हुए वहाँ के लोगों को राहत पहुँचाने का कार्य किया। लेकिन आगे चल के इस विरोध के सामने गद्दाफी को भी नतमस्तक होना पड़ा और 2012 के चुनाव में लगभग पूरे लीबिया में 200 लोग चुनकर आए जो गद्दाफी के विरोध में थे, उनके समर्थक नहीं थे। इस प्रकार से गद्दाफी का सत्ता से बेदखली हुई और फिर से लीबिया में लोकतंत्र की स्थापना हुई और उसके बाद से लीबिया में लोकतंत्र जो है चल रही है। वहाँ के लोगों को शासन में बराबर सी हिस्सेदारी मिल रही है, चाहे वो जन परिषद हो, चाहे वो विधानसभाएँ हो, वहाँ मतदाताओं के द्वारा चुने गए जनप्रतिनिधि जाते हैं और शासन में हिस्सेदारी निभाते हैं। इस प्रकार से हम देखते हैं कि 2012 के बाद वर्तमान परिप्रेक्ष्य में लीबिया की लोकतंत्र जो है धीरे धीरे फिर से मजबूत हुई और लीबिया का विकास जो है फिर से गति पकड़ चुकी है।
लीबिया में प्रगति एवं विकास। देश में नई सरकार ने कई महत्वपूर्ण कदम उठाए। तेल भंडारों का राष्ट्रीयकरण किया गया। घुमंतू जातियों को सिंचित कृषि ज़मीन दी गई और उन्हें एक जगह बसाया। सस्ते मूल्य पर मकान भी दिए गए। सभी के लिए निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा, निःशुल्क स्वास्थ्य सुविधाएँ और आवास योजनाएँ शुरू की गई। महिलाओं को समाज में पुरुषों के समान स्थान दिलवाया और उनके अधिकार के लिए कानून भी बनाए। कोई भी पुरुष एक से अधिक विवाह नहीं कर सकता था। महिलाओं को स्वतंत्रता एवं समानता के अधिकार दिए गए। महिलाओं को व्यापार करने, संपत्ति रखने, सरकारी नौकरी करने के हक भी दिए गए। लीबिया के लोगों की औसत आयु 50 वर्ष से बढ़कर 77 वर्ष हो गई। सन 2010 में लीबिया में स्त्री पुरुष साक्षरता दर 90 प्रतिशत रही। इसी कारण पूरे अफ्रीका में सामाजिक कल्याण के क्षेत्र में लीबिया को सर्वोच्च स्थान प्राप्त हुआ। गद्दाफी के सैन्य शासन की निरंकुशता एवं मानव अधिकारों का उल्लंघन। गद्दाफी और आरसीसी का लोकतांत्रिक संस्थाओं में विश्वास नहीं था। परिषदों के सदस्यों को आरसीसी के आदेश मानने पड़ते थे। परिषदें अपनी मर्ज़ी से कोई भी निर्णय नहीं ले पाती थीं। इसलिए लोगों ने इन परिषदों में कोई विशेष रुचि नहीं ली। यही वो समय था जब राजनैतिक चुनौती देने वाले नेताओं का दमन किया गया। सैनिक सरकार किसी भी प्रकार के विरोध को सहन नहीं करती थी तथा विरोधियों को बंदी बनाने व मौत के घाट उतारने और अत्याचार के लिए क्रूर तरीके अपनाती थी। नागरिकों को कोई संगठन बनाने की अनुमति नहीं थी और निष्पक्ष प्रेस को भी उभरने नहीं दिया गया।
लीबिया के बाद हम हमारे पड़ोसी देश म्यांमार बर्मा को देखते हैं, जहां लोकतंत्र की स्थापना हुई और धीरे धीरे लोकतंत्र का विकास हुआ। आज की स्थिति क्या है और कैसे वहाँ बीच में सत्ता परिवर्तन हुई? तो हमारी आज़ादी के कुछ समय बाद जनवरी 1948 में म्यांमार स्वतंत्र हुआ, जहाँ ब्रिटेन का आधिपत्य था। म्यांमार प्राकृतिक संसाधनों से भरपूर था, जहाँ सागौन की लकड़ियाँ, टीन, चमकीले कीमती पत्थरों के खदान पाए जाते हैं, जिसके कारण वहाँ की अर्थव्यवस्था जो है बहुत अच्छे से चल रही थी। आज़ादी के बाद यहाँ जो है आंग सान के नेतृत्व में सरकार बनी। सरकार ने बहुत तरीके से विकास के लिए, लोकतंत्री शासन व्यवस्था को आगे बढ़ाने के लिए कार्य किया और उन्नीस सौ इक्यावन, छप्पन और 60 में लोकतंत्रीय व्यवस्था के तहत वहाँ सरकारों का चयन हुआ, सरकार जो है कार्य करते रही। लेकिन धीरे धीरे वहाँ जनजातीय अधिकारों को लेकर सरकार के विरुद्ध विद्रोह प्रारंभ हुआ, जिसे दबाने में या समझने में प्रशासनिक असफलता हुई और यह विरोध हिंसात्मक हो गया। परिणाम स्वरूप उन्नीस के आते आते वहाँ के जनरल नेविन ने तख्ता पलट कर दिया और फिर से जो है बर्मा में लोकतंत्र जो है एक प्रकार से खत्म हो गई, सैनिक शासन जो है स्थापित हो गया। हालाँकि सैनिक शासन ने जो प्राकृतिक संसाधन हैं उनका राष्ट्रीयकरण किया गया। राष्ट्रीयकरण के बाद वहाँ जो है लोगों के लिए मुफ्त शिक्षा और स्वास्थ्य की व्यवस्था की गई। जमींदारों, सूदखोरों के विरोध में नियम बनाए गए, उन पर कार्रवाई की गई, जनता को अधिकार दिया गया। लेकिन इन संसाधनों में सैनिकों का प्रभाव, प्रभुत्व जो है बढ़ गया। परिणाम स्वरूप क्या हुआ कि बर्मा के सैनिक जो हैं शक्तिशाली हो गए और ये जो है शक्तिशाली होने के पश्चात वहाँ के लोगों का सैनिकों के द्वारा भी शोषण, अत्याचार किया जाने लगा। परिणाम स्वरूप वहाँ बेरोजगारी बढ़ गई, बाल श्रमिकों को संख्या बढ़ गई, साथ ही साथ जो है लोगों के अधिकारों का हनन होने लगा, जिसके विरोध में वहाँ के छात्राओं ने आंदोलन किया, जिस आंदोलन को वहाँ की सैनिक सत्ता द्वारा दबाने का प्रयास किया गया। 1988 के आते आते बर्मा की जो सामाजिक कार्यकर्ता थी आंग सान सून, इन्होंने पूरे बर्मा में सैनिक शासन के विरुद्ध विद्रोह विद्रोह किया। लेकिन इनके विद्रोह को दबाते हुए इन्हें नज़रबंद कर दिया गया, कैद में डाल दिया गया। स्थिति इतनी विकराल हो गई कि आंग सान सू की पति की मृत्यु के बाद उन्हें उनके पति के अंतिम संस्कार में भी शामिल होने नहीं दिया गया। साथ ही उन्हें उनके बच्चों से भी मिलने नहीं दिया गया। और इस प्रकार से जो मानव अधिकारों का हनन, मानव के हो रहे वहाँ अत्याचार, ये पूरी दुनिया देख रही थी और दुनिया के अलग-अलग देशों के द्वारा, चाहे वो संयुक्त राष्ट्र संघ हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे वो ब्रिटेन हो, इस प्रकार से इन्होंने भी उन कार्यों का विरोध किया और उनका भी प्रयास था कि म्यांमार में फिर से लोकतंत्र की स्थापना हो सके और यह प्रक्रिया निरंतर जो है चलती रही। तो आगे चल के लीबिया में 2007 के चुनाव हुआ और 2007 के चुनाव में जनरल थीन सेन जो है वहाँ के प्रधानमंत्री बने। लेकिन वहाँ के जो विपक्षी दल था एनएलडी, जिसके नेता थी आंग सान सू, उन्हें चूँकि रिहा नहीं किया गया, परिणाम स्वरूप एनएलडी ने उस चुनाव का बहिष्कार किया। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि 2007 का चुनाव को भी हम लोकतंत्र नहीं मान सकते। आगे चल के 2011 में वहाँ 45 सीटों पर उपचुनाव हुआ और 45 सीटों में से एनएलडी पार्टी को तिरालीस सीटों पर जीत मिली, जिसका परिणाम ये हुआ कि वहाँ के लोगों को लगा कि इस देश को फिर से लोकतंत्र की स्थापना हो सकती है और शासन ने दबाव में आते हुए आंग सान सू को रिहा कर दिया गया। 2015 के चुनाव में एनएलडी पार्टी को म्यांमार के दोनों सदनों में स्पष्ट बहुमत मिला और यहाँ फिर से लोकतंत्र की स्थापना हुई। हालाँकि पूर्व में जो सरकारें बनी थी 2008 में, उन्होंने लोगों को भावनात्मक रूप से प्रभावित करने के उद्देश्य से और अपने जो गलत कार्य हैं उनको दबाने का प्रयास किया गया और इसके अंतर्गत म्यांमार का नाम बदलकर बर्मा किया गया। मतलब ऐतिहासिक रूप से देखें तो म्यांमार बर्मा का ही नाम है और म्यांमार का दूसरा नाम बर्मा है। म्यांमार बर्मा दोनों एक ही देश हैं। समय के अनुसार इनके नामों में परिवर्तन हुआ। इस प्रकार से 2015 से लेकर 2020-21 तक म्यांमार में लोकतंत्र जो है अच्छे से चला, उसका विकास भी हुआ, लेकिन नियति को कुछ और मंजूर था। 2021 के आते आते फिर से म्यांमार में जो है सैनिक शासन स्थापित हो गई। वहाँ के सैनिक शासकों द्वारा सरकार में तख्ता पलट किया गया। आज के परिदृश्य में देखें तो वर्तमान में म्यांमार में सैनिक शासन है, अर्थात फिर से वहाँ लोकतंत्र को खत्म कर दिया गया।
म्यांमार में बदलाव। सन 2008 में म्यांमार में कई तरह के बदलाव हुए। लोकतंत्र की स्थापना के लिए सैनिक शासन ने जनमत संग्रह का आदेश दिया, परंतु जनमत संग्रह नहीं कराया गया। देश का नाम बर्मा से बदलकर म्यांमार रख दिया गया। सन 2010 में संयुक्त राष्ट्र संघ की देखरेख में म्यांमार में चुनाव हुए। सेना द्वारा सहायता प्राप्त Union Solidarity and Development Party USDP ने ये चुनाव जीत लिया। नए राष्ट्रपति थेन सेन बन गए। सन 2011 में म्यांमार में 45 सीटों के लिए उपचुनाव हुए। इन चुनावों में सूकी की पार्टी एनएलडी ने भी भाग लिया और तिरालीस सीटें जीत लीं। 2015 के आम चुनाव के घोषित चुनाव परिणाम के अनुसार सूकी की पार्टी को दोनों सदनों में पूर्ण बहुमत मिला। 15 मार्च 2016 में श्रीकाओ के शपथ ग्रहण के साथ म्यांमार में लोकतांत्रिक प्रक्रिया और सुदृढ़ हुई।
इस प्रकार से हम देखते हैं कि लोकतंत्र की शुरुआत जो ब्रिटेन से हुई, धीरे-धीरे यूरोप के देश, अमेरिकन देश, अफ्रीका में फैलते गया, जहां भारत में भी इसको शुरू किया गया। और भारत के ही आसपास जिन दो देशों का हमने अध्ययन किया, चाहे वो लीबिया हो, चाहे वो म्यांमार वर्तमान बर्मा हो, दोनों देशों में जो है लोकतंत्र को स्वीकार किया गया। लेकिन पिछले आज़ादी के बाद के वर्षों में भारत में जिस तरीके से लोकतंत्र मजबूत हुआ है, वैसे लोकतंत्र की मजबूती ना हमें लीबिया में देखने को मिलती है, ना हमें बर्मा में देखने को मिलती है। तो हम कह सकते हैं कि भारत में लोकतंत्र जो है अत्यधिक विकास किया और मजबूत किया, बनिस्पत लीबिया और बर्मा जैसे देशों में लोकतंत्र जो है समय समय पर आया और वहाँ जो है समय समय पर उसको नुकसान भी हुआ, उसे हटाना भी पड़ा, उसे रोकना भी पड़ा, क्योंकि वहाँ के सैनिकों के द्वारा, वहाँ के धनाढ्य लोगों के द्वारा जो है लोकतंत्र को कुचलने का प्रयास समय समय पर किया जाता रहा। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि भारत का लोकतंत्र जो है अत्यधिक विकसित और सुसंस्कृत है।